लो दोस्तों नमास्कार मैं हूँ अमित कब टीटी आपकी सीट दे सकता है किसी दूसरे को इसके बाद क्या करज़कते हैं आईए जानते हैं जानने से पहले आप वीडियो को लाइक करके प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें भारत में करोणों लोग हर दिन रेल यात्रा करते हैं लोग काम के सिलसिले में या फिर दोस्तों रिष्टेदारों से मिलने के लिए ट्रेन का सहारा लेते हैं ट्रेन दूर दराज की यात्रा के लिए कई लोगों की पहली पसंद भी होती है इसका एक बड़ा कारण या है कि आम लोगों को इसमें यात्रा करने के लिए बहुत आधिक जंजट नहीं जहेलना पड़ता है इसके अलावा सस्ते के साथ साथ ये सुविधा जनक साधन है वैसे तो लोग ट्रेन पकड़ने के लिए समय से पहले ही स्टेशनों पर पहुँच जाते हैं लेकिन फिर भी कई बार किनी कारणों से उनकी ट्रेन छूट जाती है एसे में ये सवाल उठता है कि अब क्या उनकी सीट किसी और को दे दी जाएगी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि इसे इस्थिती में क्या करें इसका जवाब हाँ और ना दोनों ही है अगर आपकी ट्रेन छूट गई है तो टीटी को अधिकार होता है कि वह आपकी सीट किसी और को उलाट कर दे हाला कि ऐसा नहीं है कि आप इस सीट को किलेम नहीं कर सकते अगर आपको लगता है कि अगला स्टेशन बहुत दूर नहीं है और आप वहाँ किसी और साधन के जरिये ट्रेन से पहले पहुँच सकते है तो वहाँ जाकर अपनी सीट किलेम कर सकते है रेलवे कनफम टिकट पर आपकी सीट अगले दो स्टेशनों के लिए रिजवर रखता है हाला कि उसके बाद आपकी सीट टीटी किसी अन्यवेटिंग टिकट वाले यातरी को दे सकता है इस नियम का एक और फाइदा है कि आपको रिटन सीट मिलने की संभावना बढ़ जाती है अब आप सोचेंगे कि ये कैसे होगा माल लीजिए कि आप जिस स्टेशन से गाड़ी पकड़ना चाह रहे हैं वहां के लिए ट्रेन में सीट उपलब्द नहीं है लेकिन ट्रेन जहां से सुरू हो रही है वहां से सीट कनफम मिल रही है अगर सुरुवाती स्टेशन आपके वाले से केवल दो स्टेशन ही पीछे है तो आप वही से टिकट बुक कीजिए और फिर ट्रेन अपने स्टेशन से ही पकड़िए फिर भी आपकी ट्रेन छूट जाती है तो आप टिकट के बेस ट्राइस का आधा क्लेम कर सकते हैं आप अगर ट्रेन के सुरुवाती स्टेशन से निकलने के तीन घंटे बाद अपनी टिकट कंसिल करके TDR फाइल कर देते हैं तो आपको आधी रकम वापस मिल जाएगी रेलिवे ने अपने यात्रियों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए इस तरह के नियम बनाए हुए हैं अगर आपके पास इनकी सही जानकारी है तो आप इनका लाव उठा सकते हैं तो आज के लिए इतना ही फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में यदि आप इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं कियें तो चैनल को सबस्क्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिए तब तक के लिए नमस्कार